इजराइल फिलिस्तीन वॉर के महाघमासान की तरह ही भारत में जब से चुनाव आयोग द्वारा पाँचों राज्यों के चुनाव तारीख की घोषणा की गई है, तब से ही भाजपा और कांग्रेस के बीच प्रचार की रफ्तार तेज हो गई है। या यूँ कहें कि प्रधानमंत्री स्वयं मध्य प्रदेश के लगातार दौरे कर रहे हैं तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। आज राहुल गांधी मिजोरम के दो दिवसीय दौरे पर है। आपको बता दें कि मिजोरम में 7 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी पार्टी के प्रचार के लिए आइजोल पहुँचे हैं। आने के तुरंत बाद ही कांग्रेस सांसद ने राज्य की राजधानी के चंदमारी क्षेत्र से राजभवन तक पदयात्रा में भाग लिया। इसके बाद उन्होंने एक सभा को भी संबोधित किया। राहुल ने इस सभा में मणिपुर की घटनाओं का ज़िक्र करते हुए पीएम मोदी पर निशाना साधा। राहुल ने कहा, कुछ समय पहले मैं मणिपुर गया था। मणिपुर के विचार को भाजपा ने खत्म कर दिया है। अब यह एक राज्य नहीं बल्कि दो राज्य है। लोगों की हत्या कर दी गई है, महिलाओं से छेड़छाड़ की गई, लेकिन प्रधानमंत्री को वहाँ यात्रा करना महत्वपूर्ण नहीं लगता है। राहुल गांधी के इस पदयात्रा में साफ़ तौर पर देखा जा सकता है कि लोग हज़ारों की संख्या में कैसे सड़कों पर उतर आए हैं। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही एक वीडियो में साफ़ तौर पर देखा जा सकता है कि कैसे राहुल गांधी ने व्हील चेयर पर बैठे एक युवक का हाथ पकड़ रखा है और अपनी यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं। आपको बता दें कि इस यात्रा में एक बड़े पैमाने पर लोगों की भीड़ सड़कों पर उतर आई है। इस यात्रा से जुड़ी कई वीडियोस और फ़ोटो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही हैं। किसी ने कहा, जननायक के लिए उमड़ा मोहब्बत का सैलाब। तो वहीं किसी ने लिखा कि मोहब्बत की दुकान इन मिजोरम। हालाँकि ये सारी खबरें जो हैं, वो आपको मेन स्ट्रीम मीडिया में कम देखने को मिलती हैं, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया तो अभी इजराइल में फंसी हुई है और वहाँ की कवरेज दे रही है। तो ऐसे में हमारे देश में क्या घट रहा है, इस खबर को दिखाना थोड़ा मुश्किल तो है। खैर, आपको ये भी बता दें कि राहुल गांधी ने अपनी सभा में कुछ ज़रूरी मुद्दों के संबोधन में बड़ी बात कही है। राहुल गांधी ने कहा कि जीएसटी छोटे और मध्यम व्यवसाय को खत्म करने के लिए बनाया गया है। यह भारत के किसानों को कमज़ोर करने के लिए बनाया गया है। आप सभी जानते हैं कि नोटबंदी का क्या हुआ। ये हमारे प्रधानमंत्री का ऐसा आइडिया था जिससे देश को काफ़ी नुकसान हुआ। इससे देश की अर्थव्यवस्था आज तक ठीक नहीं हुई है। आगे राहुल गांधी कहते हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए प्रधानमंत्री की रणनीति को समझना चाहते हैं तो इसे एक शब्द अदानी में संक्षेपित किया जा सकता है। सब कुछ एक व्यवसायी के मदद के लिए बनाया गया है। वहीं राहुल गांधी के आइजोल पहुंचते ही कांग्रेस द्वारा मिजोरम में उम्मीदवारों की लिस्ट की घोषणा कर दी गई है। आपको बता दें कि पिछले साल हुए भारत जोड़ो यात्रा के तर्ज पर ही सोमवार से आइजोल में पदयात्रा शुरू की गई है। भारत जोड़ो यात्रा कश्मीर में खत्म हुई थी। इसके बाद से ही राहुल और कांग्रेस चाहती थी कि नॉर्थ ईस्ट राज्यों में भी एक पैदल यात्रा की जाए। साथ ही राहुल गांधी ने यह भी बताया कि मिजोरम के बारे में मेरी धारणा तब बनी जब मैं 16 साल का था, जब मैं 1986 में अपने पिता के साथ यहाँ आया था। उन्होंने ये भी कहा कि मिजोरम के लोग सौम्य, दयालु और स्नेह हैं। राहुल गांधी अपने दौरे के दूसरे दिन पार्टी नेताओं से मुलाकात करें और आइजोल में एक संवाददाता सम्मेलन को भी संबोधित करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।